दोस्तों आज हम आपको बताते हैं मुगलो की असलियत जो आपको आज सक किसी ने नहीं बताई होगी मुगलो के बारे में आपने इत्यास की किताब में बहुत कुछ पढ़ाओगा और आज कर सोशल मीडिया पर भी मुगलो की बारे में की जानकारिया आ रही हैं लेकिन वो सब सच नहीं है और अंजिब की बात थी ले लीजिए तो कोई उसे महान शाषक बताता है तो कोई हत्यारा यहां तक कि अकबर की बारे में कहा जाता है कि बुड़ा होने के बाद उसने इसलाम छोड़कर दूसरा धर्म अपना लिया था चलिए हम आपको मुगलकार की कुछ ऐसी सचाइब बताते हैं जिसके बारे में आपको आज सक नहीं पता होगा मुगल शाषकों में इसलाम की शल्ती के बीविया रखने के अपराद नहीं माना जाता था एक राजा की सेगडो बीविया होती थी जो उसके साथी महल में रहती थी राणियों की सेवा के लिए दासों का इंतजाम होता था राजा भी हर दिन अलग-अलग बीवि के साथ रहते थे मुगल शाषक बाबर के बेटे हुमायू को अफीम और शराब की लट लग गए थी लोग कहते हैं कि अपने नशे की वज़े से हुमायू शेर्शाथ सूरी से हार गया था शाजहां के बेटे औरंजिव ने अपने ही तीन भाईयों की हतिया कर दी और राजया बन बैठा था उसने अपने पिता को भी कैद में रखा था औरंजिव को मुगल काल का सबसे कुर्शाषक भी कहते हैं इतना ही नहीं उसने अपने शाशनकाल में संगीत पर भी परतिबन लगा दिया था ये सच है कि शायद किसी को पता हो जहंगीर कभी भी किसी कनीज अनारकली की प्रेम में नहीं पड़ा था यह केवल मुगल सामराजी के छवी निर्मान के लिए गड़ी के कहानिया मातर थी यानि असल में कोई अनारकली थी ही नहीं आंतरी कले के चलते जहंगीर ने अपने बाप अकपर को जहर देकर मरवा दिया था उसने केवल सता की लालच में आकर अपने पिता को मरने की साजिश रची थी ये सच शायद ही आपको पता होगा अकबर को डिसकलेसिया नामक बिमारी थी और इसी वज़े से वह जीवन भर अनपड रहा आगे चलकर धीरे-धीरे मौकी ग्यान के जरीए अकबर ने दीने इलाही धर्म की शुरुआत की और उसके बाद मुस्लिम नहीं रहा मुगल काल में मुगलों ने बरसों तक भारत पर राज किया और कभी सोने की चिडिया कहे जाने वाले भारत में खोब लूट खसोट मचाई थी मुगल काल में अकबर को महान योधा की रूप में याद किया जाता है अगर आप इस बारे में कुछ कहना चाहते हैं तो प्लीज कमेंट करके जरूर कहेगा हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन भी जरूर दबाए जिससे आपको ताजी अपटेट मिलती रहे धन्यवाद